जन्म कुंडली में बुध जाकर के भाग्य भाव में बैठे हों, कोई भी लग्न हो मतलब नहीं है। जन्म कुंडली में बुध भाग्य भाव में बैठे हों और कैसे हों तो दशमेश के साथ हो, यानी कर्म भाव के स्वामी के साथ हो। भाग्य भाव में बुध बैठे हो, नवम भाव में बुध बैठे हो, कर्मेश के साथ, दशम के स्वामी के साथ, तो जातक अपने भुजबल से सब कुछ हासिल कर लेता है, अपने जीवन काल में सब कुछ प्राप्त कर लेता है। यह योग एक और प्रकार से भी बनता है कि जन्म कुंडली में बुध उच्च राशि यानी कन्या राशि में हो, परंतु किसी भी प्रकार से राहु अथवा केतु से न तो दृष्ट हो रहा हो, न राहु अथवा केतु से उसके संबंध बन रहे हों, तो उस अवस्था में जातक अपने भुजबल से सब कुछ हासिल कर लेता है। यह तो सामान्य समझ में आ जाएगा कि भद्र महापुरुष योग, अरे भाई उच्च राशि में और केंद्र में हो, बली हो, राहु केतु से संबंधित ना हो, तो भद्र महापुरुष योग बन जाएगा। भद्र महापुरुष योग के रहते जातक अपने जीवन काल में अगर सब कुछ अपने बाहुबल से अर्जित कर ले तो इसमें आश्चर्य कैसा। आप अपनी जन्म कुंडली को खोलिए और इसमें देखिए कि इसमें से कोई योग आपकी कुंडली में है, है तो निसंदेह आपने जो भी पाया या जो भी पाएंगे अपने बाहुबल के बदौलत ही।